नमस्कार, इन खबर में आपका स्वागत है। lucknow pubg Case में नया मोड़,आरोपी बेटे ने वीडियो कॉल कर पिता को बताई थी हत्या की बात। मां की हत्या करने के तीन दिन पहले और तीन दिन बाद तक आरोपी बेटे ने किसी के कहने पर भी दरवाजा नहीं खोला। वहीं सात जून को घटना की जानकारी फौजी पिता को देने के बाद वह दरवाजे पर खड़ा होकर पुलिस के आने का इंतजार कर रहा था। lucknow के pubg हत्याकांड में एक नया मोड़ सामने आया है। दरअसल बेटे ने विदेशी पिस्टल से मां की हत्या करने के बाद वीडियो कॉल कर उसकी जानकारी सबसे पहले पिता को दी थी। अब सवाल यह उठ रहा है कि पिता ने वीडियो कॉल पर बेटे को क्या समझाया कि बेटा गेट के बाहर पुलिस का इंतजार करता रहा। एक सवाल यह भी खड़ा हो रहा है कि जिस बेटे ने तीन दिन तक गेट नहीं खोला, उसने पुलिस के सामने क्यों कहा कि किसी और ने मम्मी को मारा है। दरअसल मां की हत्या करने के तीन दिन पहले और तीन दिन बाद तक आरोपी बेटे ने किसी के भी कहने पर दरवाजा नहीं खोला। इतना ही नहीं, उसने पुलिस के पहुंचते ही वह पिस्टल भी दिखाई जिससे मां का कत्ल किया था। इसके बाद भी पुलिस ने आरोपी बेटे पर गुमराह करने का आरोप लगाया है। पीजीआई के यमुनापुरम कॉलोनी में साधना सिंह की हत्या के मामले में तीसरे किरदार के शामिल होने के साथ पुलिस की भूमिका पर भी सवाल खड़ा होने लगा है। सात जून की रात साधना की सूचना पर पुलिस उनके घर पहुंची तो आरोपी सोलह साल का बेटा गेट पर खड़ा इंतजार कर रहा था। साधना के पति नवीन की माने तो बेटे और पत्नी से तीन जून से बात नहीं हो पा रही थी। उन्होंने कई परिचितों और रिश्तेदारों को घर पर भेजा, लेकिन किसी के भी आवाज लगाने पर बेटे ने दरवाजा नहीं खोला। लेकिन उसके बाद फिर सात जून को मां की हत्या करने की जानकारी पिता नवीन को देने के बाद वो गेट पर खड़ा होकर पुलिस का इंतजार कर रहा था। घटना की सूचना पर सबसे पहले पहुंचे पुलिस वालों ने बताया कि आरोपी बेटा गेट पर खड़ा मिला, वो हमें अंदर ले गया। भीतर दाखिल होते ही पहले कमरे में डाइनिंग टेबल था, उस पर नवीन की विदेशी पिस्टल रखी थी। बेटे ने सबसे पहले पिस्टल दिखाई। पिस्टल यहाँ क्यों रखी है पूछने पर उसने कहा कि पापा को वीडियो कॉल कर दिखाया था कि इसी से मां की हत्या हुई है, यानी उसने वहीं कबूल किया था कि मां की हत्या उसने ही की है। लेकिन पुलिस ने उसे थाने लाने के बाद यह कहानी बताई कि बच्चा उन्हें गुमराह करने के लिए आकाश नाम के इलेक्ट्रीशियन पर हत्या का आरोप लगा रहा है।
InKhabar चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन।